हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, उन्नीस जून दो हज़ार अठारह की Prelims Updater Series में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम the Hindu, P I B, news on A R और बाकी भी जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती हैं प्रीलिम्स के नज़रिए से, उन सबको हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो चलिए हमारे डिस्कशन वो स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले जो न्यूज़ आई है आज वो आई है नीति आयोग के बारे में। तो इसके बारे में क्या कंटेक्स्ट है वो तो कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा है, बट जो बॉडी है ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो देखो नीति आयोग है, सबसे पहले आपको बता दूं कि एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है, मतलब कोई पार्लियामेंट के एक्ट वगैरह के तहत नहीं बनाई गई है, तो आप एग्जाम में बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। इसको बनाया गया था दो हज़ार पंद्रह में। क्यों? दो हज़ार पंद्रह में आपको पता है कि गवर्नमेंट ने योजना आयोग को हटा दिया था, मतलब प्लानिंग कमीशन को सिर्फ रिप्लेस कर दिया गया था नीति आयोग के द्वारा। तो ये चीज़ एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है। और योजना आयोग भी आपको पता है कि वो भी एक एग्जीक्यूटिव बॉडी थी, ना कि कोई परमानेंट बॉडी या स्टेचुरी बॉडी वगैरह कोई सीन नहीं था। तो ये चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है कि दो हज़ार पंद्रह में बनाया गया था, एग्जीक्यूटिव बॉडी है ये। इसके बेसिक आप आगे देखते हैं। नीति आयोग है उसका देखो मेन मोटो ये बनाया गया है कि जो भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के जो टारगेट रखे गए हैं वर्ल्ड के द्वारा और हमारे देश की गवर्नमेंट ने भी जो वादे किए हैं उनको अगर कंप्लीट करना है तो हमें कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है इसको प्रमोट करना होगा। इसके साथ ही उन टारगेट को अचीव करने की तरफ लगातार फोकस है वो बढ़ाना होगा। तो ये इसका बेसिक मेन मोटो काम की तरफ में दिया गया है। और बेसिकली इसे नीति आयोग को गवर्नमेंट का एक थिंक टैंक के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि यह जो प्लानिंग योजनाएं वगैरह होती हैं उन सब के लिए काम वगैरह करता है। अब इसमें एक डिफरेंट पॉइंट ये है कि यह बॉटम टू अप्रोच, मतलब बॉटम टू टॉप अप्रोच पे काम करता है। मतलब इसमें ग्राउंड लेवल पे जो, जैसे कि आप बता दूं पहले क्या होता था, पहले प्लानिंग कमीशन के टाइम पे ये सीन होता था कि central government plan and policy बनाती थी, फिर स्टेट को देती थी और स्टेट उसको इम्प्लीमेंट वगैरह करते थे, ये पूरी प्रोसीजर होती थी। बट अब क्या होगा, नीति आयोग के अंदर ये कॉन्सेप्ट है कि भाई स्टेट है वो बताएंगे कि भाई हमें ज़रूरत कैसी है, हर स्टेट की अलग अलग ज़रूरत है, हर स्टेट में भी जो डिस्ट्रिक्ट है उनकी अपनी अलग अलग डिमांड्स होती हैं, तो उनके अकॉर्डिंग योजनाएं बनाई जाएंगी। मतलब जी जो जिले हैं, जो डिस्ट्रिक्ट वगैरह हो गई, उनकी जो डिमांड है उनके अकॉर्डिंग स्टेट गवर्नमेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास परमिशन भेजेगी और उसके बाद वहाँ से जो योजनाएं वगैरह हैं वो उनके कोऑर्डिनेशन से बनेगी। तो इसमें बॉटम टू टॉप प्रोसीजर है। तो ये इसका नया कॉन्सेप्ट है जो कि हमें यहाँ पे ध्यान रखना है। अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन की, इसके संगठन की, कि कौन कौन इसमें होता है। तो सबसे पहली बात यह कि प्रधानमंत्री साहब हैं वो इसके चेयरमैन होते हैं, प्राइम मिनिस्टर, ये चीज़ें क्लियर होगी। वाइस चेयरमैन भी होते हैं बट वो प्रधानमंत्री के द्वारा ही अपॉइंट हो किए जाते हैं, ये ध्यान रखना है। इसके बाद में इसमें गवर्निंग काउंसिल होती है और एक रीजनल काउंसिल की बात की जाती है। गवर्निंग काउंसिल का मतलब यह है कि जितने भी जो स्टेट हैं उनके सी एम, मतलब स्टेट और यूनियन टेरिटरी दोनों को यहाँ पे इंक्लूड है वो किया गया है। स्टेट है तो सी एम हो गए, यूटीज हैं तो आपको पता है कि दिल्ली और पौंडीचेरी के तो सी एम हो जाएंगे, बाकी के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर वगैरह हैं उनको यहाँ पे रखा जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट है, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। और रीजनल काउंसिल की जब हम बात करते हैं तो वो एक्चुअली इसलिए बनाई जाती है ताकि कोई स्पेसिफिक कोई ऐसा कोई रीजन आ गया हो या कोई ऐसा समस्या आ गई हो जिससे निपटना हो, तो रीजनल काउंसिल का निर्माण किया जाता है। क्योंकि रीजनल का मतलब क्या होता है, किसी स्पेसिफिक जो रीजन वाला एरिया है उसमें किसी भी इश्यू है उसको एड्रेस करना, मतलब किसी स्पेसिफिक इश्यूज को एड्रेस करने के लिए रीजनल काउंसिल का निर्माण है वो किया जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। बेसिकली इसके कॉन्सेप्ट हमने देख लिया, जो कंपोजिशन वगैरह है वो।
अब बात करते हैं इसके मेंबर की। तो इसमें तीन तरह के मेंबर होते हैं, एक तो फुल टाइम मेंबर, एक पार्ट टाइम मेंबर और एक ex officio member. Full time member होते हैं वो फुल टाइम मतलब फुल टाइम काम करते हैं। देखो ये चेंज होते रहते हैं टाइम टू टाइम, तो आपको इनको याद रखने की जरूरत है वो नहीं है। पार्ट टाइम मेंबर होते हैं वो मैक्सिमम दो हो सकते हैं और एक्स ऑफिशियो मेंबर होते हैं वो होते हैं मैक्सिमम चार। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि पार्ट टाइम मैक्सिमम दो हो सकते हैं, एक्स ऑफिशियो मैक्सिमम चार की बात यहाँ पे की जा रही है। इसके बाद में इसका जो विजन है, काम करने का तरीका है, वो क्या थोड़ा हटके है। देखो आपको पता है कि प्लानिंग कमीशन क्या करता था। प्लानिंग कमीशन ये करता था, योजना आयोग, कि हर पाँच साल के लिए योजनाएं बनाता था, पंचवर्षीय योजना या फाइव ईयर प्लान, और उसके बेसिस पे काम है वो किया जाता था। बट यहाँ पे कुछ हटके काम है। यहाँ पे क्या है कि बड़ा विजन लेके जाया जा रहा है, मतलब पंद्रह साल का रोड मैप खाका है वो तैयार किया जाता है। इसके बाद में उसको उसके अंदर सात साल का विजन है वो रखा जाता है, उसमें स्ट्रेटजी बनाई जाती है, एक्शन वगैरह प्लान वगैरह वो सब किए जाते हैं। तो इस तरीके से नीति आयोग और प्लानिंग कमीशन है, उन दोनों में डिफरेंस मैंने आपको बता दिया। I hope अब आपको इजीली समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपके कोई इश्यूज हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। अब चलते हैं आगे। अगला जो आर्टिकल है वो है एजप्शन आइलैंड के बारे में। कंटेक्स्ट कुछ ऐसा है कि अभी एजप्शन आइलैंड के जो प्रेसिडेंट साहब हैं उन्होंने इंडिया के साथ एक एग्रीमेंट हुआ था जो कि सेटल्स जो सॉरी एजप्शन आइलैंड है उसके डेवलपमेंट के लिए किया गया था, जबकि अभी उससे कैंसिल हो कर दिया गया उनकी तरफ से। क्यों? क्योंकि एजप्शन आइलैंड में ये ऐसा इशू चल अभी मतलब वहाँ पे पॉलिटिकल एक तरीके से थोड़ा इशू चल रहा है। वहाँ की जो अपोजिशन है उन्होंने आरोप आरोप लगाए और इसकी वजह से उन्हें एग्रीमेंट साइन एग्रीमेंट कैंसिल हो करना पड़ा था अपोजिशन की वजह से। तो बात सीधी हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट होती है वो होती है तो इसकी लोकेशन, क्योंकि इंडियन ओशियन के जो भी आइलैंड वगैरह हो जाते हैं यूपीएससी इनकी सीक्वेंस पूछ लेती है, कभी कभी नॉर्थ टू साउथ अरेंज करवा लेती है, कभी साउथ टू वेस्ट अरेंज करवा लेती है, कभी ईस्ट टू वेस्ट वगैरह। तो हमें इनकी लोकेशंस अच्छे से पता होना चाहिए। सबसे पहले आपको मोटा मोटा हिंट दे देता हूँ कि नॉर्थ जो मेडागास्कर है उसके पास में है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि अभी अफ्रीका के पास वाले एरिया में है। तो चलो चलते हैं लोकेशन की तरफ। ये आप देख सकते हो इसकी लोकेशन, यहाँ पे इंडिया हो गया, ये हमारा अरेबियन सी और यहाँ पे बे ऑफ बंगाल। अब यहाँ पे ये आता है सेशल्स, ये आप देख सकते हो सेशल्स है। इसके बाद में यहाँ पे ये आ रहा है एजप्शन आइलैंड, ये आप देख सकते हो काफ़ी क्लोज है यहाँ पे। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये कौन सी कंट्री है, यहाँ पे साउथ अफ्रीका की ये कंट्री कौन सी है, क्योंकि हमने मैपिंग में काफ़ी बार डिस्कस भी किया है। अगर अभी आपको नहीं पता एक बार देखना मैप में जाके, बाकी हम आगे फिर भी मैपिंग को डिस्कस है वो करेंगे। इस कंट्री का नाम बताइए। और यहाँ पे देखो आपको पता होगा कि साउथ में सॉरी साउथ अफ्रीका है, इसमें दो कंट्री हैं जो कि साउथ अफ्रीका कंट्री के अंदर कंट्री हैं। इस कंट्री का नाम क्या है जहाँ पे अभी हमारे प्रेसिडेंट साहब गए थे, और एक कंट्री ये भी है जो कि साउथ अफ्रीका के बॉर्डर पे है। तो इन दोनों कंट्रीज़ का नाम भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है जहाँ पे हमारे प्रधानमंत्री साहब हैं वो विजिट पे गए थे, प्री की एग्जाम से पहले की बात है। दूसरी बात हम यहाँ पे देखते हैं, एजप्शन आइलैंड की लोकेशन हमने देख ली है, यहाँ पे मेडागास्कर है, ये भी हमें अच्छे से क्लियर हो गया। ये यहाँ पे अलग है, इसकी लोकेशन भी हमने यहाँ पे देख ली आइलैंड की। ये यहाँ पे मॉरिशस है, इसकी लोकेशन भी हमें पता होनी चाहिए। इसके बाद में यहाँ पे इंपॉर्टेंट मालदीव आता है, तो मालदीव की लोकेशन भी देख ली। और ये डिएगो गेरिका है, ये भी आप लोकेशन यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे हमारे अंडमान, एक सेकंड, यहाँ पे हमारे अंडमान निकोबार है और यहाँ पे लक्षद्वीप है। तो देखो अब यूपीएससी क्या कर देगी एक बार इनको नॉर्थ टू साउथ या यहाँ पे ईस्ट टू वेस्ट अरेंज करवा लेगी। अब ईस्ट टू वेस्ट में पूछ लेगी तो क्या होगा, सबसे पहले इजिप्शियन आइलैंड आएगा, उसके बाद में मेडागास्कर आ रहा है, इसके बाद में आपका गया एलेगा आइलैंड, और इसके बाद में आएगा सेचल्स, और सेचल्स के बाद में यहाँ पे आपका आपका मॉरिशस, और उसके बाद में यहाँ पे इन दोनों में तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, बट शायद ये आएगा देगा। ये इतना सर इतना जो कॉम्प्लिकेटेड है वो तो मैं भी पता नहीं पूछे या नहीं पूछे, बट ये आना चाहिए। और लास्ट में आएगा मॉरिशस। तो इस तरीके से आप इनकी यूपीएससी सीक्वेंस पूछ सकती है। नॉर्थ टू साउथ पूछेगी तो हमें पता होना चाहिए कि पहले मालदीव है, फिर सेचल्स है, फिर इजिप्शियन आइलैंड है और फिर मेडागास्कर है। तो ऐसे सीक्वेंस वगैरह इनकी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। देखो जो भी आइलैंड वगैरह है, और अभी तो आपको पता है रिसेंटली इंडिया का जो एग्रीमेंट है वो कैंसिल हुआ है, तो इसलिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो हमारे लिए बन जाता है, तो हमें इसके बारे में ध्यान रखना है। अब यहाँ पे एक दो पॉइंट और है आपके लिए, एक सेकेंड, हाँ अब उसमें देखो एक दो क्यों है आपको बताता हूँ, क्योंकि अपोजिशन ने विरोध वगैरह क्यों किया, क्योंकि उन्होंने ये बोला है कि इंडिया का एक प्रोग्राम था जिसका नाम था सागर। सागर था वो एक मेरीटाइम इनिशिएटिव था जिसका मतलब था security and growth for all in the region. मतलब जो इंडियन ओशियन रीजन है इसके अंदर जो भी सागर की इंडियन ओशियन में जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए। तो वहाँ के अपोजिशन को ऐसा लगा कि यार इंडिया ना उसको वो वहाँ की सेचल्स की सोवरेनिटी को हर्ट कर सकता है, सॉरी इजिप्शियन आइलैंड की सोवरेनिटी को हर्ट कर सकता है, और इसीलिए ये इशू बना सारा। तो सारा मामला यहाँ पे बन गया, अब आपको समझ में आ गया होगा। तो सागर हमने देख लिया कि मेरीटाइम इनिशिएटिव है जो कि इंडियन ओशन की जो कंट्रीज हैं उनके बीच में है, ताकि सिक्योरिटी वगैरह को क्लियर हो किया जा सके। अब यहाँ पे बात आती है इंडियन ओशन कंट्रीज कौन कौन सी होती हैं। ये देखो इंडियन ओशन के आसपास जो जो कंट्रीज हैं वो आती है इंडियन ओशन, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये इंडियन ओशन में आती हैं सारी कंट्री। यहाँ पे यहाँ पे बस सोमालिया वो इंडियन ओशन कंट्रीज में नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद पाकिस्तान नहीं है। सोमालिया तो यूपीएससी पता नहीं पूछे नहीं पूछे, बट यहाँ पे पूछ सकती है पाकिस्तान की, तो वो हमें पता होना चाहिए कि भाई पाकिस्तान इसमें नहीं आता है, ना ही इधर म्यांमार है। और कई बार ऐसे मतलब काफ़ी इजीली क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि भूटान, तो भाई भूटान तो वैसे ही लैंडलॉक्ड है तो कहाँ से होगा, तो वो भी हमें यहाँ पे ध्यान रखना है। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया है, तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट थोड़ा फैक्ट हो जाता है, तो आप एक बार देख लेना कि कौन कौन सी कंट्रीज हैं यहाँ पे जो कि इसके मेंबर हैं और नहीं है। तो नहीं है वाले में एक तो मैन हो गया पाकिस्तान, एक हो गया म्यांमार, तो इन दोनों का हमें थोड़ा एक मोटा मोटा आइडिया है वो होना चाहिए। अब चलते हैं हम आगे। अगली जो न्यूज़ आती है वो आई है ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम के बारे में। तो कंटेक्स्ट कुछ ऐसा था कि भाई अभी रसिया ने जो उनका सैटेलाइट सिस्टम है इसका थोड़ा अपग्रेड फॉर्म वगैरह लॉन्च किए, तो वो तो देखो यूपीएससी पूछेगी नहीं कि कौन सा अपग्रेड वगैरह किया है, बट हमें ये पता होना चाहिए मैच the following के लिए कि जो जीपीएस या जो सैटेलाइट सिस्टम है नेविगेशन वो कौन कौन से कहाँ कहाँ के हैं।
जैसे कि यू एस ए का कौन सा है, जी पी एस है, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम है, वो यू एस ए का है, जो कि नॉर्मली हम गूगल वगैरह का यूज करते हैं वो। इसके बाद में आता है यूरोपियन यूनियन का, जिसका नाम है गैलीलियो, क्योंकि आपको पता है कि गैलीलियो जो साइंटिस्ट थे वो यूरोप के थे, तो इसलिए ऑब्वियसली गैलीलियो हो जाएगा यूरोप से। इंडिया को आपको पता है कि I R N N S या इसको नाविक के नाम से भी जानते हैं, तो वो भी आपको ध्यान रखना है कि नाविक या I R N S S दोनों ही एक ही हैं। इसके बाद में बात की जा रही है जापान की। जापान का है वो है जेंथिस, तो इसका नाम भी ध्यान रखना आपको, क्योसी जेंथिस आ गया, वो हो गया जापान का। रसिया का हो गया जैसे मैंने आपको बताया ग्लोनास है। अब बचती है बात चाइना की। चाइना का भी न्यूज़ में था, उसका नाम है बेइदू। ये आपको ध्यान रखना है कि चाइना की जी पी एस सिस्टम का नाम बेइदू है, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है आर्टिलरी गन के बारे में आया है। अभी हमारी जो गवर्नमेंट है उनके द्वारा एक, मतलब गवर्नमेंट के द्वारा तो आप नहीं बोलोगे, जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन थी, काफ़ी सारी इंस्टीट्यूट थी, उन्हें काफ़ी सारे कदम बढ़ाए थे देखा जाए तो हमारे मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। तो उसी दिशा में बहुत सारे पॉइंट वो बन रहे थे। तो अभी हो क्या रहा था, गवर्नमेंट है वो स्वदेशी को प्रमोट भी कर रही थी, और इसीलिए आपको बता दूं कि इस बार के बजट में make in India programme two भी चलाया गया था, make in India part two. और मेक इन इंडिया जो पार्ट टू था वो ये था कि हमारे देश में जो गवर्नमेंट ये डिफेंस इक्विपमेंट वगैरह है ना, इनको डोमेस्टिक रूप से प्रोड्यूस करे। अभी तो क्या हो रहा था, मैक्सिमली जो गन वगैरह ये बाहर से इंपोर्ट करे थे, बट अभी make in India two programme के तहत ये प्रावधान किया गया है कि भाई स्वदेशी ही है वो यूज़ की जाए, यहीं पे हम फोकस ज़्यादा करें। तो उसी के दौरान आर्टिलरी गन धनुष है, इसका भी निर्माण किया गया है, इसका भी ट्रायल वगैरह कर लिया गया है। एक तरीके से आप बोल सकते हो मशीन गन है, मतलब इसमें काफ़ी सारी गन वगैरह होती हैं और ये क्या करती है, काफ़ी लंबे टारगेट को अचीव करती है। जैसे कि इसकी रेंज होती है होती है चालीस किलोमीटर की, तो ये ध्यान रखना है। जो बोफार्स गन होती थी उसी का एक अपग्रेडेड वर्जन है। आपको पता है कि बोफार्स गन का काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल रहा था कारगिल युद्ध में, उन्होंने काफ़ी अहम भूमिका निभाई थी। अब यूपीएससी ऐसे पूछ ले कि धनुष क्या है, तो हमें पता होना चाहिए भाई एक गन है, कोई सबमरीन वगैरह नहीं है, कोई नेवल बेस ऐसे भी कुछ है नहीं, तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे बन जाता है। तो ये भी आप ध्यान रखना कि मेक इन इंडिया जो टू प्रोग्राम है वो इंडिया के इस डिफेंस सिस्टम से रिलेटेड है, तो अब आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं सार्क फंड के बारे में। तो सार्क जो फंड है उसके बारे में बात यहाँ पे की जा रही है। कंटेक्स्ट कुछ ऐसा है कि सार्क फंड अभी एस ई डी पी को लॉन्च करने की बात है या वो है प्लान है वो कर रहा है। है क्या ये ये actually social enterprise development programme है। तो सार्क फंड क्या करेगा, इसको लॉन्च करके ये देखेगा कि भाई जो अस्सी इंटरप्राइजेज हैं आठ स्टेट, क्यों आपको पता है कि सार्क के आठ मेंबर हैं, कौन कौन से हैं वो आठ मेंबर, इजीली आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि इसको काफ़ी डिस्कस कर सकते हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ये आठों के आठों मेंबर, क्योंकि इंडिया इनका मेंबर है इसलिए। चलो आप ये बताइए कि मॉरिशस इसका पार्ट है या नहीं है, म्यांमार इसका पार्ट है या नहीं, आप ये बता दीजिए, तब आपका इजीली क्वेश्चन हो जाएगा। देखो इसमें जो सार्क फंड है ना, इसको आप देख लेते हैं, तब हमें कंटेक्स्ट और ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा।
सार्क फंड है वो मेनली सार्क कंट्रीज़ के द्वारा बनाया गया था, साउथ एशियन के जो रीजनल है कंट्रीज़ हैं इनके द्वारा। क्यों? ताकि इस एरिया में सोशल, इकोनॉमिक और इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रमोट हो किया जा सके। तो इसके तीन पिलर है मेन तरीके से आप कह सकते हो, सोशल, इकोनॉमिक और इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रमोट करना है। एम क्या है इसका? एम ये जैसा मैंने आपको बताया कि वेलफेयर करने का मेन फोकस है कि भाई इस वाले एरिया में वेलफेयर कैसे होगी, जो हेल्थ लाइफ है उसको भी इंप्रूव करना है, इसके साथ इकोनॉमी को भी ट्रैक पे लेके आना है। क्योंकि आपको पता है कि सार्क कंट्रीज की इकोनॉमी मतलब इतनी अच्छी नहीं है जितनी की डेवलप कंट्री की है, तो उसी डेवलप कंट्री के तर्ज पे पहुंचने के लिए भी हमें कुछ ना कुछ तो इनिशिएटिव उठाने पड़ेंगे ना, तो वो सब यहाँ उठाने की बात है वो की गई है। और इसी दौरान जो सार्क फंड है इसके तहत अभी ये प्रोग्राम लॉन्च करने की बात है एस ई डी पी, जिसमें होगा क्या, इस प्रोग्राम में जो इंटरप्राइजेज वगैरह है ना इनको फंड दिया जाएगा ताकि वो अपने आप का डेवलप कर सकें और जो इकोनॉमी है वो आगे जा सके, ट्रैक पे आ सके, लोगों को रोजगार मिल सके, स्किल है वो मिल सके। ये सारे पॉइंट्स यहाँ पे क्लियर है वो हो जाते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि सार्क फंड है क्या, क्या कौन सा इसका प्रोग्राम है वो भी आपको ध्यान रखना है, क्या क्या बेसिक पॉइंट्स है वो हमने देख लिए। अगला जो एक छोटा सा पॉइंट आया थे वो था ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट और ब्राउनफील्ड प्रोजेक्ट की बात की जा रही थी, तो इससे हम देख लेते हैं क्योंकि वो दो वर्ड हैं काफ़ी बार बार कहीं ना कहीं आए जाते हैं कि गवर्नमेंट हो ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट के ऊपर पैसा इन्वेस्ट कर रही है ब्राउनफील्ड वगैरह पे, तो इससे हम देखते हैं। ग्रीनफील्ड जो प्रोजेक्ट की बात है वो कुछ ऐसी कि ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट वो होते हैं जो एकदम नए होते हैं, मतलब आप जैसे इसे ले सकते हो कि कोई भी एकदम पूरा नया प्रोजेक्ट लग रहा है सिरे से ही, वहाँ से कुछ ना तो कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह क्रिएट हुआ हुआ है। जैसे कि देखो घर जब हम बनाते हैं तो उसके लिए हमें काफ़ी कुछ काम करना होता है, पहले ज़मीन वगैरह को हम साफ वाफ करके फिर वहाँ पे मतलब ज़मीन को खोदते हैं, फिर आगे जो कंस्ट्रक्शन वगैरह वो स्टार्ट होता है। तो अगर पूरे नए सिरे से स्टार्ट हो रहा है, एकदम फ्रेश काम हो रहा है, वो तो हो जाएगा ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट में जाएगा। और ब्राउनफील्ड प्रोजेक्ट वो हो जाएंगे जो कि वहाँ पे ऑलरेडी थोड़ा बहुत कंस्ट्रक्शन हुआ हुआ है। जैसे ये हो गया कि भाई जो भी एरिया है उसमें नींव वगैरह डली हुई है और थोड़ी सी डंड बाहर की जो बाउंड्री वगैरह है, जो बॉर्डर वगैरह है वो बना हुआ है, इसके बाद में नीचे भी कुछ बेसिक एक दो रूम वगैरह में कुछ थोड़ा बहुत काम हुआ हुआ है, तो उसको फिर आगे कंप्लीट करना है, वो हो जाएगा ब्राउनफील्ड प्रोजेक्ट। तो आपको ध्यान रखना है ग्रीनफील्ड का मतलब एकदम पूरा फ्रेश प्रोजेक्ट है वो हो जाएगा ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट में, और ब्राउनफील्ड का मतलब ये हो जाएगा कि पहले से कुछ बना हुआ है उसी में कुछ चेंजेस वगैरह करके उसको आगे लेके जाना, वो हो जाएगा ब्राउनफील्ड प्रोजेक्ट। तो दोनों के बीच में थोड़ा डिफरेंस है वो पता होना चाहिए, क्योंकि एक बार ये दोनों वर्ड कहीं ना कहीं आ जाते हैं। इसके अलावा मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये बताना चाहूँगा कि अनअकैडमी पे मेरे काफ़ी कुछ जो कोर्सेज वगैरह हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं, तो वहाँ से आप इन्वायरमेंट की सीरीज़ है वो ऑलमोस्ट उसमें पाँच से छः लेक्चर अपलोड हो चुके हैं। इसके साथ ही उसमें इन्वायरमेंटल बॉडीज़ हैं उसका लेक्चर भी स्टार्ट हो चुका है। और देखा जाए तो उसके अंदर और भी बहुत से कोर्सेज वगैरह आपको मिलेंगे। और वहाँ पे अगर आपको लगता है कि सी सेट की क्लासें भी स्टार्ट करनी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बताना, ताकि सी सेट की क्लासें भी वहाँ पे स्टार्ट हैं वो की जा सकती हैं। तो उसके बारे में आपके जो भी सजेशंस वगैरह हो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको फिर भी कोई ऐसा लगता हो कि यहाँ पे कुछ चेंजेस वगैरह करने हैं उसके अकॉर्डिंग आप बता सकते हो।
इसी के साथ अहम बात यह है कि जो मेंस के लिए आंसर राइटिंग की जो बात की जा रही है उसके सेक्शन भी कल से ही स्टार्ट हो चुके हैं। इवन मतलब आज रात से मैंने स्टार्ट कर दिए थे, तो वो लेक्चर भी आपको अनअकैडमी की ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएंगे। आप अनअकैडमी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना, वहाँ से आप सर्च करके जो भी लेक्चर वगैरह है वो पा सकते हो। जो आपको लिंक वगैरह है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आपको जो भी कोर्सेज वगैरह हैं वो सारे मिल जाएंगे। फ्री है, कोई भी वहाँ पे पेड वगैरह नहीं है, आपको पहले इन्फॉर्म कर देता हूँ। तो ये तो थी आज की हमारी डिस्कशन। फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for discussion.